अस्सलाम वालेकुम। Nai Subah के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के ऑडियो लर्निंग ट्यूटोरियल्स के साथ मैं हूँ आयशा अहमद। आज हम आपको पकोड़े बनाने की रेसिपी सिखाएंगे। पकोड़े बनाने के लिए जिन अज्जा की ज़रूरत है उसमें बेसन दो कप, कॉर्नफ्लावर एक कप, सोडा चुटकी भर, सुर्ख मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, नमक डेढ़ टेबल स्पून, ज़ीरा एक टेबल स्पून, अजवाइन एक टीस्पून, हरा धनिया चॉप किया हुआ हाफ बंच, पुदीना चॉप किया हुआ हाफ बंच, हरी मिर्चें छः से आठ अदद चॉप की हुई, प्याज दो अदद दरमियाना स्लाइसेस किया हुआ या चॉप किया हुआ। तरकीब: सबसे पहले एक बर्तन में बेसन डाल दें, फिर इसमें कॉर्नफ्लोर शामिल करें और चुटकी भर सोडा डाल के इसको मिक्स कर दें। इसके बाद तमाम कटे हुए और खुश्क मसाले को मिला के इसको अच्छी तरीके से हल्के हल्के पानी के साथ मिक्स करते जाएं और मिलाते जाएं। अब उसको इस कदर घोलें कि ना वो ज़्यादा लिक्विड हो जाए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा हो जाए, बिल्कुल नॉर्मल फॉर्म में रखना है आपको। अब इसके बाद एक कढ़ाई में आधी कढ़ाई ऑयल डाल दें। अब इसके बाद एक एक टेबल स्पून इस बैटर का उठा के कढ़ाई में डालते जाएं। याद रहे कि सबसे पहले कढ़ाई को तेज़ आंच पे रख के ऑयल को गर्म कर लिया जाए। इसके बाद दरमियानी आंच पर इसको रख कर आप तमाम पकोड़े इसमें डालते जाएं और दरमियानी आंच पर ही इसको पकाने के लिए छोड़ दें। दो मिनट बाद तमाम पकोड़ों को पलट लें और इसकी दूसरी साइड से भी इसको पकने दें। याद रहे कि जब पकोड़ों के बबल्स खुद ब खुद कम होने लगें तो समझें कि ये पकने शुरू हो गए हैं। और जब बिल्कुल ख़त्म हो जाए और इसकी खुशबू अच्छी तरीके से निकलने लगे तो पकोड़ों को एक जाल से उठाकर पहले एक साइड पर थोड़ी देर के लिए रखें ताकि उसका सारा ऑयल निकल जाए। फिर एक प्लेट में टिश्यू पेपर बिछा के या ब्राउन पेपर या बटर पेपर बिछा के उसके ऊपर पकोड़े डाल दें। इसके बाद पकोड़ों को केचप या चिली गार्लिक सॉस के साथ गरम-गरम पेश करें। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। अगली रेसिपी के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।